So hey guys, good morning, कैसे हैं आप सब? मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं Medicine king. गाइस आज हम रिव्यू करने वाले हैं Alcal D syrup के बारे में। इस सिरप के क्या यूज़, क्या बेनिफिट हैं, आप इसका इस्तेमाल कौन-कौन से कंडीशन के लिए कर सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि जो वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए गाइस वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एल्गल डी की ब्रांडिंग है और ये डेढ़ सौ एम एल में आता है। अगर हम बात करेंगे इसके कंटेंट के बारे में तो कंटेंट यहाँ पर आप देखेंगे कैल्शियम विटामिन डी थ्री है और गाइस ये एक कैल्शियम का एक बेस्ट स्रोत है और आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। और कंपनी के बारे में बात करेंगे तो कंपनी यहाँ पर एल्केम इस प्रोडक्ट को बनाती है और ये एक जेनरिक ब्रांड है और इसका मैंगो फ्लेवर है। गाइस अगर एमआरपी की जानकारी हम दें आपको तो एमआरपी इसमें अस्सी रुपये एमआरपी है और ये आपको इजीली किसी भी केमिस्ट पे मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट के बारे में, आप इसका इस्तेमाल कौन-कौन सी कंडीशन के लिए कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपकी हड्डियों में पतन होता है या फिर आपकी हड्डियाँ बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, आपकी हड्डियाँ बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं हैं, बहुत ज़्यादा लूज़ होती हैं, मतलब बहुत ज़्यादा पेन होता है, कई बार ऐंठन भी होती है, तो उस कंडीशन में आप Alcal D syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके इस्तेमाल जैसे कि मांसपेशियों में ऐंठन होना या फिर आपकी हड्डियों में पोटाशियम और मैग्नीशियम की कमी होना या फिर फास्फोरस की कमी होना, तो इस कंडीशन में आप Alcal D syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे पहले हम दोस्तों इसको ओपन करके देख लेते हैं किस तरह की पैकिंग है इसकी। तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत ही प्यारी सी पैकिंग है। और फिर हम बात करते हैं इसके और बेनिफिट के बारे में। तो बॉक्स को साइड में रखते हैं और अगर हम इसकी पैकेजिंग के बारे में बात करेंगे तो पैकेजिंग बहुत ही अच्छी गाइस। और इसके इस्तेमाल के बारे में आप जान लेते हैं हम। तो गाइस अगर जो महिलाएं गर्भवती होती हैं और उनको कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है तो उन कंडीशन में भी आप Alcal D syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आने वाला जो शिशु होता है उसकी हड्डियां मजबूत होती हैं और महिला को कोई भी आयरन और पोटाशियम मैग्नीशियम की कमी नहीं पड़ती। तो इन कंडीशन में भी आप कैल्शियम Alcal D syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों इसके इस्तेमाल जैसे कि आपकी किसी दुर्घटना की वजह से एक्सीडेंट हो जाता है, उस दुर्घटना में आपकी हड्डी में ब्रेक आ जाता है या टूट जाती है, तो उसको रिपेयर करने में दोस्तों ये कैल्शियम सिरप आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आपकी हड्डी में बहुत जल्दी सुधार करेगा और आपका जो जख्म है बहुत जल्दी ही हील हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे इसके बेनिफिट। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों कई बार इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, मितली उल्टी देखी गई है, या फिर आप लंबे समय तक अगर कैल्शियम का इस्तेमाल करते हैं तो आपको पथरी होने के भी चांस रहते हैं। तो इस प्रकार के आपको इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। तो दस दोस्तों इसके डोजेस के बारे में आप जान लेते हैं हम क्या इसके डोजेज़ हैं। अगर डोजेज़ के बारे में बात करेंगे तो सुबह शाम सॉरी एक टाइम ले सकते हैं इसका, एक टाइम सुबह ले पाँच एम एल और शाम को भी पाँच एम एल लें, मैक्सिमम एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को। तो दोस्तों आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट दिखने वाला है। तो दोस्तों आप इसको इस्तेमाल मतलब मैक्सिमम एक से दो महीने पर करें और बिना डॉक्टर की कोई भी आप दवा या इंजेक्शन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, ये अपनी मर्ज़ी से बिल्कुल ना करें, डॉक्टर की सलाह लें, फिर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।